आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये इंडियन एक्सप्रेस का दोस्तों शानदार एडिटोरियल है कि हम अपने बच्चों को डिजिटल एज में कैसे बचाएं। सोशल मीडिया का टीन्स पे क्या असर पड़ रहा है, इंस्टा पे ही आप आ जाएं, लेकिन हम लोग बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें डालते हैं, Current affairs डालते हैं। तो देखिए यहाँ पे अमेरिकन कांग्रेस का जो रिसेंट डिस्कशन हुआ, इसमें एक्नॉलेज किया गया कि भाई देखो जो बड़ी बड़ी सोशल मीडिया कंपनीज हैं, फेसबुक, फेसबुक है, इंस्टा है, सब, खैर फेसबुक ही इंस्टॉल व्हाट्सएप को ओन करता है, मार्क जुकरबर्ग। प्रॉफिट जो है वो बहुत ही बड़ी चीज़ है। चिल्ड्रंस की जो मेंटल हेल्थ है, हमको उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जिस तरीके से ये बच्चों को मैनिपुलेट करते हैं और मान लीजिए मतलब साइकोलॉजी को एक तरीके से हैक करता है। अपन सोशल डायलेमा देखी कि नहीं डॉक्यूमेंट्री, तो बड़ा खतरनाक है। तो हमारे लिए जो मेन मोटिव है वो है आपका प्रॉफिट। अब बच्चों की मेंटल हेल्थ जाए भाड़ में, हमको उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। फ्रांस हॉगन जो कि विसल ब्लोअर ऑफ फेसबुक है, विसल ब्लोअर क्या होता है? जैसे कुछ भी खराब चल रहा है कहीं पे भी, चाहे देश में चाहे किसी ऑर्गेनाइजेशन में, अब किसी एक इंसान ने बोला कि मैं इसके सारे कच्चे चिट्ठे खोल दूंगा, तो उसको विसल ब्लोअर कहेंगे, सीटी बजाने वाला। कोई एक तो सीटी बजा रहा है। तो उन्होंने यही बोला कि former employee they operate in the shadows, वो एकदम शैडोज में काम करते हैं, बाहर नहीं आते, और मतलब इनके फॉर्मर एम्प्लॉय। और ये इन्होंने बताया, आरोप लगाया है कि ये बच्चों को हर्ट कर रहे हैं, डेमोक्रेसी को हार्म कर रहे हैं, सोशल डिवीजन को ये बढ़ावा दे रहे हैं। एक अभी सर्वे हुआ था फोर्टिस हॉस्पिटल द्वारा, उसमें बताया गया कि जो बयासी परसेंट स्टूडेंट्स है जो साइकोलॉजी क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में स्टडी कर रहे हैं, दो सौ schools across major cities in India, बताया है कि सोशल मीडिया ने उनके ओपिनियंस और एटीट्यूड्स को काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस किया है, क्योंकि ये तो बच्चे हैं, जो भी सोशल मीडिया पे दिखेगा ये उसको मान लेंगे, क्योंकि इनका दिमाग अभी ये तो डेवलपिंग फेज में है ना। हमारा शानदार बैंकिंग का कोर्स है दोस्तों, वीडियो ऑन डिमांड, हमने सारा रिकॉर्डेड लेक्चर जो है वो एक में ही कंपाइल करके डाले हैं, साढ़े चार सौ घंटे प्लस का कंटेंट है, आप जरूर इसको अवेल करें। अब फेसबुक के जो ओनर है मार्क जुकरबर्ग, उन्होंने बोला अरे ये तो बहुत गलत पिक्चर है, ये तो भैया बहुत गलत करो। मार्क भैया कह रहे हैं कि तुम ऐसा नहीं कर सकती और ऐसा कुछ भी नहीं है और हम सब बहुत बढ़िया तरीके से काम कर रहे हैं। लेकिन फ्रैंक हॉगन, अ, मतलब वो काफ़ी कुछ बताती हैं और बोलती हैं कि फेसबुक जो है वो टीनेज क्लाइंट्स को काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहा है और ये नया चार्ज नहीं है, इस तरीके के चार्ज फेसबुक और इंस्टा पे दोनों पे ही लगते रहते हैं। अभी इंस्टा पे ही हमने एक रिपोर्ट देखी थी कि किस तरीके से जो टीनेज गर्ल्स हैं वो डिप्रेशन में जाती जा रही हैं इंस्टा की वजह से।
अब देखिए, यहाँ पे सिर्फ यंग लोगों की बात नहीं है, यहाँ पे जो बड़े हैं वो उनको भी इसका एडिक्शन हो जाता है। सोशल मीडिया है एडिक्टिव, स्पेशली यंग लोगों के लिए काफी ज्यादा एडिक्टिव है। जब उनके पास, वही बता रहे, उनको कोई प्रॉपर गाइडेंस नहीं होता। अब गाइडेंस इसलिए भी नहीं है क्योंकि देखिए हमारी जो जनरेशन है वो नई है, अब इसी दौरान सोशल मीडिया आया है। अब जो, अब जैसे अभी क्या है कि अभी अब जैसे कोविड नाइनटीन में सब डिजिटल हो गया, क्लासेस डिजिटल हो गई, तो क्या पता आपका बेटा क्लास देख रहा है कि क्या देख रहा है, तो पेरेंट्स भी इसको सही तरीके से समझते नहीं है और गाइड भी नहीं कर पाते हैं। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अब याद रखिएगा कि सोशल मीडिया ऐसा नहीं है कि सोशल मीडिया खराब है, इसके पॉजिटिव इफेक्ट भी और नेगेटिव इफेक्ट भी हैं। जैसे चार हजार लोगों पे, स्टूडेंट्स पे ये सर्वे किया गया, पोल हुआ एक, उसमें अठहत्तर परसेंट ने ये बोला कि वो सोशल मीडिया पे अच्छा खासा टाइम बिताते हैं, लेकिन अगर आप अवेयरनेस फैला रहे हैं, अगर आप अच्छी चीजें स्प्रेड कर रहे हैं, अगर आप उससे कुछ सीख रहे हैं, तो इसमें गलत क्या है? कुछ गलत नहीं है। मेंटल हेल्थ इश्यूज की बात करें तो छियालीस परसेंट ने ये बोला कि मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वो अवेयरनेस फैला ही नहीं रही है। सही बात है, कुछ को छोड़ दें, वरना तो अब टीवी पे जो मीडिया है वो तो महाबकवास है, महारद्दी है, जो बताना चाहिए वो बताते नहीं है, ये एकदम वेस्ट मीडिया है। बत्तीस परसेंट ये मानते हैं कि दे आर इंक्रीजिंग स्टिग्मा, दिक्कत हो रही है। फोर्टिस सर्वे ने यह भी बताया कि चौ-, चौ-, ninety four percent of the students ये मानते हैं कि सोशल मीडिया अवेयरनेस फैला रहा है। ये चीज है। अब हम देखते हैं कि एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस सोशल मीडिया के क्या होते हैं। ठीक है, इंस्टाग्राम और जो पेरेंट्स, इसकी कंपनी फेसबुक है, काफी ज्यादा बैकलैश हमको देखने को मिला है। पॉजिटिव इंपैक्ट की बात करें तो सबसे पहले तो यहाँ पे आप अवेयर हो सकते हैं, आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। ट्विटर स्पेशली, फेसबुक और ट्विटर जो हैं, जैसे ट्विटर पे मैं भी जब ट्विटर में कुछ लोगों को फॉलो करता हूं तो कोई भी न्यूज आती है ट्विटर पे पहले आ जाती है, तो मैं क्रैक कर देता हूं, तो ये अवेयरनेस के लिए भी यूज हो सकता है। यहाँ पे फेसबुक और ट्विटर जो है ये टीन एंड यंग को एक सेंस ऑफ एक्सेप्टेंस दे रहे हैं। जो मार्जिनलाइज फील करते थे वो फेसबुक पे आके, ट्विटर पे आके एक एक्सेप्ट हो रहे हैं और कनेक्ट हो रहे हैं अपने ही सिमिलर लोगों से। जैसे कोई अगर मान लीजिए इंट्रोवर्ट है, या अगर मान लीजिए कोई से एल जी बी टी क्यू की कैटेगरी में आता है, तो they are connecting with similar people, तो ठीक है, इसमें कनेक्टिविटी बढ़ रही है। अब आप समझिए कि पैंडेमिक में तो connection is very very important. इसी कनेक्शन नहीं, कनेक्शन नहीं पेंडेमिक में लोगों को बचा के रखा है। अगर कनेक्शन नहीं होता तो बहुत और ज्यादा प्रॉब्लम होती।
इंस्पिरेशन, दूसरा पॉइंट, सोशल नेटवर्क जो हैं ये काफी मोटिवेट करते हैं, इंस्पायर करते हैं लोगों को। रिसर्च के लिए भी डेटा काफी ज्यादा काम आता है। हेल्थ एक्सपर्ट्स, रिसर्चर्स जो हैं, ये सारी चीजें डेटा को कलेक्ट करने के लिए ये डेटा कलेक्ट करते हैं और इससे थेरेपीज या बाकी चीजों को इवॉल्व किया जाता है। यानी कि सोशल मीडिया से रिसर्चर्स की भी नॉलेज जो है वो बढ़ती जा रही है। उसके बाद आपकी आवाज, सबसे बड़ी बात तो है कि यहाँ पे जो टीन्स हैं वो भी अपनी बातों को रख सकते हैं। टीन्स की कोई आवाज थोड़ी ना होती है। आप जाइए, कोई सत्रह, सोलह, सत्रह साल का बच्चा बोल रहा है, मीटिंग है, उनका अरे निकलो यार, तुमको क्या पता है, तुम जाओ, अभी जरा जरा से तो तुम आए हो। तो ये बड़ा हार्म करता है, बड़ा दुख देता है ये। तो यहाँ पे इनकी एक खुद की आवाज है, ये बिना डरे बोल सकते हैं, लाइक्स भी मिलेंगे, शेयर भी मिलेंगे, है कि नहीं। और उसके बाद आपने देखा कि कितनी सारे वीडियोस वायरल हो जाते हैं। इतने गजब गजब के टैलेंट हमको सोशल मीडिया पे देखने को मिलते हैं कि क्या बताएं, क्योंकि सोशल मीडिया आप अपनी क्रिएटिविटी और अपने आइडियाज फ्रीली कर सकते हैं। सोशल मीडिया एक बहुत ही पावरफुल टूल है। कितने तो लोगों का ये रोजगार है कि आप के अंदर टैलेंट है, आप आओ दिखाओ, अच्छा होगा तो हर जगह शेयर किया जाएगा। कहते हैं ना कि इस समय आपके पास अगर एक सेलफोन है तो ये आपकी सबसे बड़ी पावर है। अगर पुलिस आपको पकड़ रही है, परेशान कर रही है, आपको कुछ नहीं करना है, बस उसका वीडियो बना देना। पहले ऐसा नहीं था तो पुलिस मनमानी करती थी, अथॉरिटीज मनमानी करती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। डर का माहौल है बड़े बड़े लोगों में कि कब कौन क्या वीडियो बना के वायरल कर दे। कोई भी फोटोग्राफर, वीडियोग्राफर पोस्ट करता है इंस्टाग्राम पे, शॉर्ट्स इंस्टाग्राम पे पोस्ट करता है, तेजी से वायरल हो जाते हैं वो। और बहुत सारे तो करियर बना रहे हैं, लाखों करोड़ों छाप लिए हैं यार। भुवन बाम एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है। भुवन बाम कहां से शुरू हुआ था, आज देखिए सबसे बड़ा यूट्यूबर है। मतलब सबसे बड़ा यूट्यूबर इन द सेंस कि अगर आप ब्रॉड पर्सपेक्टिव में देखो तो सबसे बड़ा यूट्यूबर भुवन बाम है। वो बंदा समझ लीजिए जीरो से शुरू हुआ। वो बताया था कि जब मैंने पहला वीडियो पोस्ट किया था तो शायद सौ व्यूज थे, लेकिन टैलेंट उसका इतना ज्यादा है कि वो हर जगह फैला। तो यानी कि अगर आपके अंदर टैलेंट है और आप उसका करियर ही वही हो गया, आप करोड़ों छाप दे से ये चीज। फिर क्रिएटिविटी अगेन कि कॉन्फिडेंस आता है, क्रिएटिविटी आप में पैदा करता है, क्योंकि आप उन लोगों से कनेक्ट होते हो जिनके आइडियाज सिमिलर होते हैं। ये प्लेटफॉर्म जो है स्टूडेंट्स को एनकरेज करते हैं कि अपनी क्रिएटिव स्किल्स दिखाएं। And the most important thing, digital activism and social change. यही सोशल चेंज जो है ये इंपैक्ट लेके आता है। ग्रेटा थनबर्ग सबसे बेस्ट एग्जांपल है। क्लाइमेट चेंज के लिए क्या काम किया उन्होंने, पूरी दुनिया उनके साथ हो गई भाई, डोनाल्ड ट्रंप को भी झुकना पड़ा।
नेगेटिव इंपैक्ट क्या है? मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम सबसे बड़ी तो ये है। डिप्रेशन, टीन डिप्रेशन और सोशल मीडिया यूसेज का बहुत बड़ा, ये चोली दामन का साथ है, बहुत बड़ा हाथ है। ये अभी हमने देखा कि इंस्टा में जो लड़कियों, जो टीन गर्ल्स हैं वो किस तरीके से डिप्रेशन में जाती जा रही है। जो बच्चे हैं उनका माइंड इतना परिपक्व नहीं होता है और वो क्या करते हैं, लगातार अपने दोस्तों की फोटो देख रहे हैं, इधर की फोटो देख रहे हैं। फेसबुक बड़ा दिमाग को एकदम सुस्त कर देता है, फेसबुक और यूट्यूब। आप देखेंगे, आप स्क्रॉल करते जाइए करते जाइए, कब एक घंटा चला जाएगा पता ही नहीं चलेगा। हमारे साथ जब ये कर देता है तो टीन्स के साथ तो बहुत बुरी तरीके से करेगा। तो इसीलिए teenagers सोशल मीडिया काफी ज्यादा यूज करते हैं। सेल्फ एस्टीम, बॉडी इमेज काफी दिक्कत होता है। ये अभी एक रिसर्च में पाया गया था ना, जब सर्वे किया था कि इंस्टा में हर तीन में से दूसरी लड़की जो है वो परेशान है अपनी बॉडी को लेके, अपनी इमेज को लेके। फिर फिजिकल हेल्थ प्रॉब्लम भी होती है। आप हेल्दी एक्टिविटीज थोड़ी ना करेंगे, आप बाहर कहाँ जाएंगे, आप बस फोन पे दिमाग लगाया करना शुरू, एक ही जगह बैठे बैठे। लोगों को नींद नहीं आती है, एडिक्शन है भाई ये। रात में लोग सोशल मीडिया चलाते हैं, खतरनाक, इसको वैम्पिंग बोला जाता है। उठ गए बारह बजे एकदम से नींद खुली तो बस मोबाइल खोला, सोशल मीडिया देखना शुरू। सोशल रिलेशंस खराब होते हैं, आपके अंदर सोशल स्किल्स आएगी नहीं। आप जो वैल्यूएबल टाइम अपने परिवार के साथ बिताओगे वो आप वो बिता, बिता सकते थे, वो अब आप बिताओगे नहीं, वो आपका फोन पे जाएगा। Then tech addiction is very very dangerous, कि ये एडिक्टिव बिहेवियर है और ये बहुत ज्यादा खतरनाक होता है। एडिक्टिव मतलब आदत लग गई, रह नहीं पाते, लोग चिड़चिड़े हो जाते हैं। फोन कहाँ गया मेरा, नेट नहीं आ रहा है, लाइट नहीं आ रही है, ये ये चीज है। फिर साइबर बुलिंग और ट्रोलिंग एक बहुत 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 बड़ा इसका ड्रॉबैक है, डिसएडवांटेज है, और ये करना चाहिए। साइबर बुलिंग और ट्रोलिंग फेसबुक को, ट्विटर को, इन सब पे लगाम लगानी चाहिए। ये सीरियस प्रॉब्लम है। कई लोग तो सुसाइड कर लेते हैं, इतनी गालियां पड़ती हैं, इतनी गालियां पड़ती हैं कि क्या बताएं। कई लोग साइबर बुलिंग का शिकार होते हैं, ये चीज है। तो इसका वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड यही है कि सबसे पहले तो एक प्रॉपर सोशल मीडिया पॉलिसी हो। अब सोशल मीडिया को भी रेगुलेट करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। उसमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा हर किसी को साथ देना चाहिए। डिजिटल लिटरेसी बढ़ाए। डिजिटल लिटरेसी भाई स्कूल में भी अब डिजिटल लिटरेसी को पढ़ाना शुरू कर देना चाहिए। डिजिटल डिवाइड तो हमको देखने को मिल ही रहा है, लेकिन डिजिटल लिटरेसी बहुत जरूरी है। यूथ को बताएं कि कितना यूज करें, इसके हार्मफुल इफेक्ट क्या है, क्या क्या हो सकता है। इनअप्रोप्रिएट कंटेंट ना डाला जाए। कोई भी ऐसा सेक्सुअल कंटेंट है, एडल्ट मटेरियल कंटेंट है, टीन्स में इनका असर बहुत ज्यादा पड़ता है, कोई वॉयलेंट कंटेंट है, अब्यूजिव कंटेंट है, तो उसको हटाया जाए।
गवर्नेंस बहुत इंपॉर्टेंट। सरकार जो है, जैसे फेसबुक है, फेसबुक, इंस्टा, ये सब कांड करके निकल जाते हैं, ये अपना पल्ला छुड़ा लेते हैं। तो सरकार को देखना चाहिए कि अकाउंटेबल है कि नहीं। डेटा प्रोटेक्शन लॉ होना चाहिए, डिजिटल ऑडिट्स होनी चाहिए, ये सारी चीजें हैं। तो social media is actually a very powerful tool, लेकिन अगर उसको गलत तरीके से आप इस्तेमाल करेंगे या हद से ज्यादा इस्तेमाल करेंगे तो वो बहुत खतरनाक हो जाता है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।